हेलो हाय एवरीवन, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। मैं अंकुर चौधरी आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Civilstap Himachal पर। उम्मीद करता हूं सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, शानदार होंगे, बेहतरीन होंगे और आप लोगों की पढ़ाई बहुत ही अच्छी चल रही होगी। दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता है, सुबह ही मैंने आप लोगों के इसके ऊपर एक वीडियो भी प्रोवाइड कराई थी। तो क्या जानकारी थी? Himachal Pradesh state cooperative bank 2024 junior clerk की वैकेंसीज आउट हो चुकी है, notification आउट हो चुकी है। ऑफिशियल notification क्या है इसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, डिटेल में बात करने वाले हैं वैकेंसीज के बारे में, कितनी वैकेंसीज है आपके लिए, कितनी वैकेंसीज है, कोटा में कितनी वैकेंसीज गई है, ये सब बात करेंगे। क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए आपकी, क्या दसवीं पास इस फॉर्म को भर सकते हैं नहीं भर सकते, या उसके लिए बारहवीं करनी है, बारहवीं में कितने परसेंट मार्क्स आना चाहिए, अगर आपने बारहवीं प्लस ग्रेजुएशन कर रखी है तो क्या आपको परसेंटेज मार्क्स का कोई क्राइटेरिया रहेगा या नहीं रहेगा, ये बात करने वाले हैं। एज, इसके ऊपर सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे, सर एज लिमिट क्या होने वाली है, क्योंकि कई लोगों को लगता है कि मैक्सिमम 27 साल ही यहां पर एज रहने वाली है या 28 साल, उससे ज्यादा नहीं जाने वाली। लेकिन आपके लिए बहुत बहुत अच्छी खबर है, जिनकी एज ज्यादा हो चुकी है, जो कम के हैं उनके लिए तो है ही है, लेकिन जिनकी एज ज्यादा हो चुकी है उनके लिए एक बहुत सुनहरा मौका है। मैं बताऊंगा मैक्सिमम कितनी एज होनी चाहिए, सिलेबस क्या रहेगा, डिटेल सिलेबस हम लोग बात करेंगे, फुल स्ट्रेटेजी की बात करेंगे, आपको क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कब क्या पढ़ना है, वो सब बात करेंगे। आपकी सैलरी क्या रहने वाली है, अगर आप यहां पर जॉब में लग जाते हैं तो आपकी सैलरी क्या रहने वाली है, एक अच्छी खासी सैलरी, एक अच्छा खासा अमाउंट आपके हाथ में आता है और बहुत अच्छी लाइफ आपकी हो जाती है अगर आप यहाँ पर जॉब पे लग जाते हैं। उसके लिए मेहनत भी करनी पड़ेगी। और प्रीवियस ईयर कट ऑफ कितनी रही है, मतलब आपको कितने मार्क्स लाने पड़ेंगे, कितने में से लाने पड़ेंगे, बहुत डिटेल में अभी हम लोग इसके बारे में बात करने वाले हैं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत बहुत काम की होने वाली है, तो लास्ट तक इस वीडियो को देखना है और जिसने अभी तक लाइक नहीं किया वो लाइक जरूर कर दे, शेयर भी कर दे अपने दोस्तों के साथ जो जो तैयारी कर रहे हैं। दोस्तों आप लोगों को पता है एडवर्टाइजमेंट नोटिस फॉर 232, तो नंबर ऑफ पोस्ट कितनी है यहां पर, 232 post of junior clerk in the bank. अब ये 232 पोस्ट कैसे कैसे बांटी गई है, सबसे पहले उसकी बात देख लेते हैं। 158 post under direct recruitment quota plus 74 post under society quota. तो 158 तो डायरेक्ट है जिसके लिए आपको एग्जाम वगैरह की सब बात होगी। 74 पोस्ट अंडर society quota है in the bank on regular basis through, ठीक है। इसका एग्जाम कौन कंडक्ट करने वाला है, आईबीपीएस, ठीक है। कौन कंडक्ट करने वाला, आईबीपीएस। और आईबीपीएस जब भी एग्जाम कंडक्ट करता है, ठीक है, तो बहुत अच्छे क्वेश्चन डालता है, बहुत अच्छे लेवल का पेपर लेता है। उसके लिए कैसे तैयारी करनी है वो भी हम लोग बात करेंगे, ठीक है। प्री में क्या आने वाला है, मेंस में क्या आने वाला है, दो पेपर यहां पर होते हैं, क्या उसके बाद आपको इंटरव्यू देना पड़ेगा या डायरेक्ट आपने जैसी मेंस क्लियर करेंगे उसके बाद ज्वाइनिंग हो जाएगी, वो सब बात हम लोग यहां पर करने वाले हैं, क्या प्रोसेस रहने वाला है।
तो ये भी मैंने आपको बताया था कि इसकी टाइमलाइन क्या है। जी हाँ, 6 तारीख से इसके फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो जाएगी ऑनलाइन। 6 तारीख से ऑनलाइन फॉर्म फिलिंग स्टार्ट होगी, ऑफलाइन नहीं लिया जाएगा, ये ऑनलाइन ही होने वाला है। और जो लास्ट डेट है वो 31 तारीख होने वाली है, 31 मार्च। तो मतलब लगभग आपको 25 दिन यहाँ पर मिलने वाले हैं, लगभग आपको 25 दिन यहाँ पर फॉर्म फिल करने के लिए मिलने वाले हैं। लेकिन हमारा टारगेट ये रहना चाहिए कि हम 15 मार्च तक ही अपना फॉर्म फिल कर दें, लास्ट तक ना जाएं। फॉर्म की फीस क्या होने वाली है वो भी हम लोग बात करने वाले हैं, क्या फॉर्म की फीस रहने वाली है वो भी हम बात करेंगे। जनरल की 1000 होती है, जनरल की जो फीस है वो 1000 होती है। अब यहां पर एक बार और देख ले, यहां पर ध्यान से, candidate should read detail instruction for recruitment of junior clerk on banks website. ये वेबसाइट है W W W dot H P S C B dot com. इस पे आपको डिटेल जानकारी मिल जाएगी, लेकिन इस पे आपको जाने की जरूरत नहीं है, मैं आपको यहीं पर सारी की सारी जानकारी देने वाला हूं, ठीक है। यहां पर मैं फिर से बता देता हूं, यहां पर देख भी लीजिए, application received by any other mode, मतलब ऑनलाइन से अलावा अगर आप किसी और ऑफलाइन सोचते हो कि मैं ठीक है हेड ऑफिस में जाके दे आऊंगा, ऐसा नहीं होगा। और after the due date shall not be accepted, online he accepted है और 31 तारीख से पहले ही एक्सेप्टेड होगा। कभी आप जाओ ठीक है 1 अप्रैल को नहीं होगा एक्सेप्टेड, ठीक है, पहली बात। दूसरा, अब यहां पर ये, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात होने वाली है, इस चीज को ध्यान से समझना, ठीक है। आप अगर फॉर्म फिल करने वाले हैं तो इस बात को ध्यान से समझना। आपकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, ठीक है, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के लिए, ठीक है, under direct recruitment quota junior clerk के लिए। देखो, educational qualification for junior clerk direct recruits 10+2 with 50% marks, आपकी 10+2 होनी चाहिए, ये बात याद रखना। 50% मार्क्स होने चाहिए। अगर आपने सिर्फ 12वीं की है और 50% से कम मार्क्स है तो आप ये फॉर्म नहीं भर सकते। अगर आपने मान लो ग्रेजुएशन भी की है और आपके 12वीं में 50% नहीं भी है, लेकिन आपने ग्रेजुएशन कर ली है या पोस्ट ग्रेजुएशन कर ली है, तब आपके ये ट्वेल्थ के परसेंटेज मायने नहीं रखती, तब भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। लेकिन अगर आपने सिर्फ और सिर्फ 12वीं की है तब आपका 50% मार्क्स आना चाहिए। अगर आपने ग्रेजुएट है तब परसेंटेज कोई मायने नहीं रखती। दूसरी बात, ये भी लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लाइन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, है क्या? Provided that candidate should have passed matriculation and 10 plus 2 from any school institution situated within Himachal Pradesh। मतलब आप अगर कैंडिडेट है, आपने 10वीं या 12वीं हिमाचल से ही की होनी चाहिए, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, अगर आप हिमाचल के हैं और आपने कहीं बाहर से पढ़ाई की है, कोई मतलब मान लीजिए चंडीगढ़ से पढ़ाई की है या उसके बाहर हरियाणा, पंजाब, दिल्ली से पढ़ाई की है, तो आपके पास हिमाचल का डोमिसाइल मतलब निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, और वो निवास प्रमाण पत्र 6 महीने से पुराना ना हो, एक कंडीशन ये होती भी है, ठीक है। तो ये यहां पर आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है, ठीक है, ये क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है, इसे आप देख लीजिए, ठीक है।
इसके बाद सबसे दूसरा, एज कितनी होती है, इसके ऊपर बहुत बात होती है। सर एज क्या होती है? तो भाई एज जो है आपको मजा आ जाएगा सुन के, 18 साल से 45 साल तक होती है। 18 साल से 45 साल, इसमें 28 से 29 साल नहीं होता है, मैक्सिमम आपका 45, क्योंकि ये स्टेट की है तो स्टेट में हमेशा, ठीक है, जो एज लिमिट होती है वो काफ़ी अच्छी होती है। मतलब जो जिसे लगता है कि मुझे एक मौका और मिल मिल जाए तो मैं ये एग्जाम करेक्ट कर दूं या मैं सरकारी नौकरी पा जाऊं, तो उसके लिए एक बहुत बहुत सुनहरा मौका है। तो एक अच्छी खासी एज लिमिट यहाँ पर दी गई है, ठीक है, 18 से पाँच पैंतालीस साल। इसके बाद अगर आप एससी कैटेगरी में है तो 5 साल का आपको यहाँ पर छूट मिल जाएगा, एसटी में है तो 5 साल का मिल जाएगा। अगर यहाँ पर बात करें एक्स सर्विसमैन है तो एक्स सर्विसमैन के लिए भी यहाँ पर कोटा होता है, लेकिन क्या इसमें है या नहीं है इसके बारे में अभी बात करेंगे, अभी से छोड़ देते हैं, ठीक है। फिजिकल हैंडीकैप्ड को 5 साल मिल जाएगा, ओबीसी को 5 साल, ठीक है, और डब्ल्यूएफएफ, ठीक है, वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर, इसे भी 5 साल मिल जाएगा, ठीक है। और candidate already in government services, इसे भी 5 साल का यहां पर कोटा मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन 5 years only to employ of HP government, ठीक है, जो एचपी गवर्नमेंट में है उन्हें ही मिलेगा, ठीक है। इसके बारे में अभी ये बात नहीं की है क्योंकि अभी डिटेल में ये नहीं आया है कि इसमें एक्स सर्विसमैन की कितनी पोस्ट है। जब ये आ जाएगी तब हम इसके बारे में भी डिटेल में बात करेंगे, एक्स सर्विसमैन के लिए यहां पर पोस्ट है भी या नहीं, ठीक है, इसीलिए अभी इस लाइन को मैं छोड़ रहा हूं। दूसरी बात, आपका जो यहां पर सैलरी है, अगर मैं सैलरी की बात करूं तो एक अच्छा खासा अमाउंट आपके हाथ में आता है शुरुआत में। आप कुछ भी मत देखो स्केल भी स्केल, वरना आप यहाँ पर आ, मतलब थोड़ा सा घूम जाएंगे कि क्या दिया है क्या नहीं दिया है। बस इतना देखो, name of post junior clerk, pay scale 10,300 से लेके 34,800, आप इसे कम मत समझो। जब टोटल आपकी सैलरी आएगी वो लगभग छत्तीस हजार, पैंतीस हजार आठ सौ तिरसठ प्लस एडमिसिबल, ठीक है, अलाउंसेस पर मंथ, जो अलग से अलाउंसेस मिलता है, टीए डीए बहुत कुछ होता है। तो एक अच्छी खासी सैलरी आपको मिलने वाली है, लगभग 40,000 से ऊपर ही आपको सैलरी मिलने वाली है। बहुत अच्छी सैलरी होती है मेरे भाई, ठीक है। तो उसके लिए मेहनत भी उतनी ही कराएगा। तो यहां पर इतनी बात समझ में आती है। इसके बाद अगर बात की जाए जो आपका प्री होगा, देखो प्री आपका होता ही है, इसमें दो होता है, एक फेस वन फेस टू, जिसे प्री और मेंस कहते हैं। तो जो प्री होता है, प्री होता है 100 नंबर का, प्री होता है 100 नंबर का, जिसमें इंग्लिश 30 नंबर की, न्यूमेरिकल एबिलिटी 35 नंबर का, रीजनिंग एबिलिटी 35 नंबर का। तो इसमें लेकिन ये मिनट होती है 60। अब अगर मैं बात करूं क्या टफ होता है, नहीं भाई, प्री इसका काफी इजी होता है और स्टूडेंट 60 मिनट में 80 80 85 90 90 क्वेश्चन फोड़ते हैं, और जिनकी बहुत शानदार तैयारी होती है वो 100 100 क्वेश्चन भी फोड़ते हैं, मतलब करते हैं, नंबर 80 85 तक आराम से ले आते हैं। तो ये आसान होता है।
इसमें क्या क्या होती है वो बात करेंगे। जब आपकी मेरिट बनेगी, क्या इसके नंबर जुड़ते हैं? नहीं भाई, ये सिर्फ क्वालिफाई करना होता है, इसके मार्क्स नहीं जुड़ेंगे। Total marks of phase one यहाँ पर देख भी लीजिए, हंड्रेड मार्क्स का होता है और ये सिर्फ क्वालिफाइंग होता है नेचर में, सिर्फ क्वालिफाई करना होगा आपको। जो आपका मेरिट बनती है वो मेन से बनेगी या फेज टू जिसे कहा जाता है, फेज टू से आपकी मेरिट बनेगी और उसमें भी पिचासी परसेंट फेज टू के पिचासी, जब मान लीजिए जब मेरिट बनती है फाइनल तो सौ में से लिया जाता है, तो पिचासी तो बेस माना जाएगा किसे, ठीक है, जो आपका फे, फेज टू का पेपर होगा उसमें जितने मार्क्स आए तो पिचासी परसेंट तो उसका हिस्सा लिया जाएगा और पंद्रह परसेंट आपके डॉक्यूमेंट्स का लिया जाएगा, ठीक है। एवोल्यूशन के टाइम पे यहाँ पर देख लीजिए, इसे हम थोड़ा सा डिटेल में और बात करेंगे। मेंस में क्या क्या आता है वो आप लोग यहाँ पर समझ लीजिए, बिल्कुल आईबीपीएस जो लेता है, जिस तरीके से एग्जाम लेता है वही है, ठीक है। मेंस में reasoning 40 question, numerical ability 40 question, English language 40 question, general awareness 50 question. तो टोटल कितने हो गए 170 और क्वेश्चन 170 और मार्क्स जो हो गए वो कितने हो गए 85 और मिनट कितनी हो गई आपके पास 160 मिनट, मतलब दो घंटे। प्रत्येक के आपको यहाँ पर 30-30 मिनट मिलेंगे, जिस तरीके से यहाँ पे प्रत्येक के आपको 20-20 मिनट मिलते हैं, यहाँ पे प्रत्येक के आपको 30-30 मिनट मिलेंगे। मतलब जो प्री में आप लोग यहाँ पर प्री में इंग्लिश, न्यूमेरिकल और रीजनिंग पढ़ रहे हो प्री में, वो तो आपको यहाँ पे भी काम आएगी सेम टू सेम, ठीक है, रीजनिंग, न्यूमेरिकल एबिलिटी, इंग्लिश। लेकिन जो जनरल अवेयरनेस है वो आपको अलग से पढ़नी पड़ेगी। दूसरी बात, सबसे जो मेन पॉइंट जो मैं अभी आपको बताने वाला हूं, स्टूडेंट्स क्या गलती करते हैं, स्टूडेंट सिर्फ और सिर्फ प्री की तैयारी करते हैं, पहले दो महीने प्री की तैयारी करते हैं, प्री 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 प्री, ठीक है। एग्जाम कब होगा ये भी हम लोग बात करेंगे, ठीक है। प्री की तैयारी करते रहते हैं, फिर प्री का जैसे रिजल्ट आया उनका रिजल्ट अच्छा आ गया, लेकिन प्री और मेंस के बीच में सिर्फ पंद्रह दिन का अंतर होता है, पंद्रह दिन बाद फिर मेंस होता है। लेकिन अगर मैं बात करूं, ध्यान से सुनना, अगर मैं यहां पर यह बात करने वाला हूं कि भाई अगर प्री का लेवल ये है, प्री का लेवल यहां पे है, तो मेंस का लेवल कहीं यहां पे जाके होता है, मतलब मेंस प्री से अच्छा खासा पेपर आता है मेंस का। तो ये ये जो गैप है ये आप पंद्रह दिन में नहीं भर पाएंगे, ये जो गैप है पंद्रह दिन में नहीं भर पाएंगे। तो हम लोग प्री और प्लस मेंस दोनों को टारगेट करते हुए चलेंगे, और अगर दोनों को टारगेट करते हुए चले तो प्री तो हमारा 100% क्लियर होगा ही होगा, मेंस भी हमारा क्लियर हो जाएगा, किसी एक को टारगेट नहीं करेंगे, क्योंकि आप लोग देख रहे हो प्री में ये चीज आती है और मेंस में आएगा यही, लेकिन इसका लेवल थोड़ा सा ऊपर हो जाएगा और ये चीज अलग से जुड़ जाएगी। और पंद्रह दिन में इतनी करंट अफेयर्स, इतनी, ठीक है, बैंकिंग अवेयरनेस और ये सब पढ़ना उतना आसान काम नहीं है, तो ये भी हम शुरुआत से ही थोड़ा थोड़ा पढ़ते हुए चलेंगे, क्योंकि हमारा हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आना है, हमें पता है। General awareness will also include 25% question about HP general knowledge. HP general knowledge के इसमें 25% क्वेश्चन आएंगे, ये बात याद रखना, ठीक है। मतलब 50 का 25% कितना हो जाएगा, अगर यहां पर देखें तो कम से कम 13-12 क्वेश्चन जो है, साढ़े बारह होता है, तो 12-13 क्वेश्चन आपको एचपीजीके के भी यहां पर देखने को मिलेंगे। इंटरव्यू इसमें नहीं होता है, इंटरव्यू इसमें नहीं होता है, ठीक है। इंटरव्यू नहीं होगा, मैं बार बार बात कर रहा हूं, कभी आप सोचो कि इंटरव्यू भी होगा, इंटरव्यू की तैयारी कर दे, ऐसा नहीं होगा। अब बात आती है एग्जाम डेट, कब होगा एग्जाम। सबसे पहली बात एग्जाम डेट, देखो आईबीपीएस की एक खास बात है, हम लोग जानते हैं कि जो लास्ट डेट है फॉर्म फिलिंग की वो 31 मार्च है। वो क्या है? 31 मार्च, ठीक है। अब मार्च गया, अप्रैल गया, आप ये मान के चलो कि मई, 15 मई से 30 मई के बीच में यह एग्जाम हो जाएगा। 15 मई से 30 मई के बीच में यह एग्जाम हो जाएगा, तो लगभग आपके पास ढाई महीने हैं, मतलब लगभग आपके पास 75 डेज है जी जान लगा के तैयारी करने के, ठीक है। और इससे ज़्यादा टाइम मिलता भी नहीं है, इतने ही टाइम में हमें सिलेक्शन लेना है, मेहनत करनी पड़ेगी, बिना मेहनत के कुछ नहीं होगा। एग्जाम जो इसकी फीस है वो हज़ार रुपये जनरल के लिए है, एस सी एस टी और सबके लिए आठ सौ रुपये है, फीमेल कैंडिडेट के लिए भी इसकी फीस जो होती है वो आठ सौ रुपये होती है। कट ऑफ की अगर बात करें तो प्री तो जस्ट क्वालिफाई होता है और कट ऑफ जो है वो पेपर पे डिपेंड करती है। अगर आपका पेपर इजी है तो कट ऑफ हाई जाएगी और पेपर आपका टफ है तो कट ऑफ लो जाएगी। जैसे मेंस की कट ऑफ इकतालीस नंबर के आसपास गई थी पिचासी में से, जो लास्ट पेपर हुआ था हिमाचल प्रदेश कोऑपरेटिव बैंक का, Himachal Pradesh state cooperative bank का, ठीक है। तो ये डिटेल की बात है, एज लिमिट भी मैंने आपको बताई, सैलरी भी मैंने आपको बताई, ठीक है। इसमें बहुत जल्दी, मतलब बहुत जल्दी कल तक हम आपको लोगों को बता देंगे कि इसका एक बहुत शानदार सा कोर्स भी हम आप लोगों के लिए लेकर आने वाले हैं, बहुत शानदार कोर्स लेने आने, लेकर आने वाले हैं। प्री का रहेगा उसमें, साथ में मेंस भी रहेगा, और जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है मॉक टेस्ट। बिना मॉक टेस्ट के कुछ नहीं हो सकता, बिना मॉक टेस्ट के कुछ नहीं हो सकता। तो ये सब कुछ एक में ही रहने वाला है, एक ही बंडल में सब कुछ आपको मिलने वाला है। तो बहुत शानदार सा इसका कोर्स रहने वाला है। और सबसे पहली बात, पहली बार ऐसा हो रहा है कि आप लोगों के लिए सिविल स्टेप लाइव क्लासेस ला रहा है। लाइव क्लासेस मतलब एकमात्र इंस्टीट्यूट है जो ऑनलाइन आपके लिए लाइव क्लासेस ला रहा है, ठीक है। मतलब रिकॉर्डेड तो होगी होगी, अगर आप नहीं देख पा रहे तो रिकॉर्डेड तो चाहे आप जितनी बार देखें, लेकिन ये लाइव कोर्स होने वाला है। लाइव भी आप लोग देख सकते हैं, डायरेक्ट अपने डाउट भी पूछ सकते हैं। तो बहुत बहुत अच्छा सा यहां पर ये कोर्स भी रहने वाला है। ये थी डिटेल एनालिसिस। 100% 75 डेज में सिलेक्शन होगा, ये भी पक्की बात है। अगर आप लोग थोड़ा सा ईमानदारी से पढ़ेंगे तो ये बहुत अच्छी पोस्ट है, ठीक। आपको हिमाचल के हिमाचल में ही पोस्टिंग मिलेगी। ऐसा भी नहीं है कि आपको हिमाचल से बाहर कहीं भेज देगा। अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट में लगते हो तो वो पता नहीं कहाँ, कोई केरला है, कोई आसाम है, इतनी दूर दूर पोस्टिंग आती है लोगों की। आपके लिए सबसे प्लस पॉइंट आपके घर में ही ये, मतलब आसपास ही हिमाचल पूरा घर ही एक तरह है तो पूरा देश ही, लेकिन फिर भी हिमाचल में ज़्यादातर स्टूडेंट ये चाहते हैं कि हम अपना हिमाचल अच्छा है, ठीक है, बढ़िया, साफ सुथरा, हरा भरा, ठीक है, तो ये अच्छा है, यहाँ पर यहीं पर हमें हमारी पोस्टिंग रहे, यहीं पर हम नौकरी करें तो मज़ा रहता है, ठीक है। तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, आपने अगर मान लीजिए ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी है तो सेशन को लाइक जरूर कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा सेशन को शेयर भी कर दें, जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। और पेड कोर्स क्या रहने वाला है उसके बारे में बहुत जल्दी अनाउंस होने वाला है। अभी से आप लोग अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो यूट्यूब पर भी हम लोग, ऐसा नहीं है आप लोगों के लिए यूट्यूब पर भी क्लासेस लेकर आएंगे, यूट्यूब पर भी क्लासेस लेकर आएंगे। आपको कोई बुक खरीदने की जरूरत नहीं है, सब क्वेश्चन से लेकर हर एक चीज सिविल स्टेप आपको देगा, आपको कोई भी बुक में पैसा खर्च करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो thank you, धन्यवाद, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है, एक धमाकेदार तैयारी के साथ, बहुत अच्छी प्लानिंग के साथ, ठीक है जी। चलिए, और हाँ, आपको डेली कम से कम कमर कस लो कि डेली दस घंटे पढ़ना है मैंने, दस घंटे से कम में मेरा काम नहीं चलेगा, क्योंकि एक ही बार मौका मिलता है भाई, बार बार मौका नहीं मिलता, ठीक है। और ये बहुत अच्छा मौका मिला है और दो साल में ये वैकेंसी आती है। अगर आप इस बार नहीं कर पाए तो फिर दो साल तक आपको वेट करना पड़ेगा। और बैंक की जॉब वाकई में एक रेपुटेड जॉब मानी जाती है, बहुत अच्छी जॉब मानी जाती है। आप खुद फील करेंगे एक बार जॉब जॉब पे लग तो सही, खुद फील होगा कि हाँ यार जिंदगी बदल गई है। धन्यवाद, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you everyone.